कभी कभी आपने फेस किया होगा कि जब कभी आप आपके आधार कार्ड की pdf को Adobe Photoshop में ओपन करते हैं तो वह आधार की pdf Adobe Photoshop में ओपन नहीं होती है और कुछ इस प्रकार का एरर मैसेज शो करती है। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर एक आधार कार्ड की pdf है, हम इसे Adobe Photoshop में ओपन करके देखते हैं कि यह आधार कार्ड की pdf ओपन होती है या नहीं। तो इसके लिए हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओपन विथ पर क्लिक करके Adobe Photoshop पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर Adobe Photoshop पर क्लिक करते हैं, हमें यहाँ पर ये पासवर्ड मांगेगा। हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। अब हमने पासवर्ड डाल दिया है, अब हम ओके करेंगे, फिर से ओके कर देते हैं। यहाँ पर ये कुछ इस प्रकार का एरर मैसेज शो करती है। तो इस एरर मैसेज को किस प्रकार से दूर किया जाता है, चलिए देखते हैं। हम इसे ओके कर देते हैं। यहाँ पर नीचे नीचे आपको एक एरो का निशान दिख रहा होगा। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, हम अडोब इमेज रेडी पर पहुंच जाएंगे और हम पहले हम अपनी आधार कार्ड की pdf को Adobe Photoshop में ओपन ना करके अडोब इमेज रेडी में ओपन करेंगे और फिर से Adobe Photoshop में लेकर के आएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। हम अडोब इमेज रेडी में आ चुके हैं। अब हम हमारे आधार कार्ड को पहले यहाँ पर ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए हम पहले इसे मिनिमाइज कर देते हैं। अब हम आधार कार्ड की pdf पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओपन विथ पर क्लिक करके यहाँ पर चौथे नंबर पर आपको इमेज रेडी का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, हम हमसे ये फिर से आधार कार्ड की pdf का पासवर्ड मांग रहा है। हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। हम ओके करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर ओके करते हैं, ये हमसे साइज मांगेगा। हम यहाँ पर साइज डाल देते हैं। साइज में हम 2500 पिक्सल डाल देंगे। ये बिल्कुल हाई क्वालिटी में होगा। अब अब हम इसे ओके कर देते हैं। जैसे ही हम ओके करते हैं, यहाँ पर कुछ सेकंड की प्रोसेस के बाद हमारा आधार कार्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। हमारा आधार कार्ड यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब हम इसे फिर से Adobe Photoshop में लेकर के जाएंगे। Adobe Photoshop में लेकर के जाने के लिए हम फिर से इस एरो वाले निशान पर क्लिक करेंगे। जैसे हम वहाँ पर क्लिक करते हैं, हमारा आधार कार्ड Adobe Photoshop में ओपन हो गया है। अब आप जैसे चाहे वैसे इसकी एडिटिंग कर सकते हैं। एक आधार कार्ड को किस प्रकार से परफेक्ट तरीके से प्रिंट किया जाता है, यदि ये वाली वीडियो आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.